सुप्रभात बच्चों।
सुप्रभात मैडम जी।
बच्चों, आज हम Aam Ki Kahaani सुनेंगे, ठीक है?
ठीक है मैडम जी।
एक लड़की और एक कौवे ने पेड़ पर लगा पका आम देखा। आम देखकर लड़की ने सोचा आम तोड़ा जाए। लड़की ने अपने भाई को बुलाया और पका हुआ आम दिखाया। बच्चों देखो चित्र में भाई के हाथ में क्या है?
गुलेल है।
देखो बच्चों, लड़की के भाई ने क्या किया? उसके भाई ने आम पर गुलेल से निशाना साधा। कौवा उन्हें ध्यान से देख रहा था। जैसे ही आम टूटा, कौवे ने अपनी चोंच से आम लपक लिया। दोनों भाई बहन कौवे को आम ले जाता देख उदास हो गए। जैसे ही कौवा आगे बढ़ता गया, देखो बच्चों कौवे की हालत क्या हुई। आगे बढ़ते ही कौवा मधुमक्खियों के छत्ते से टकरा गया। मधुमक्खियां कौवे को डंक मारने लगी। आम कौवे के मुंह से छूटकर घोंसले में जा गिरा। पेड़ पर बैठी गिलहरियों ने आम देखा। एक गिलहरी घोंसले से आम उठा लाई। इतने में पता है क्या हुआ? कौवे के घोंसले से अंडे टूटने लगे। कौवे के बच्चों ने कांव कांव करके शोर मचाना शुरू कर दिया। गिलहरी के हाथों से आम छूट गया। आम गिरा नीचे। और आम कहाँ जाके गिरा? आम आदमी के पगड़ी में जा गिरा, जो पेड़ के नीचे आराम कर रहा था। लड़की ने आम उठा लिया। लड़की आम मिलने पर बहुत खुश हुई और भाई अपने गुलेल का कमाल पर खुश हुआ। बच्चों, कहानी कैसी लगी? अच्छी लगी ना? अभी प्रश्न अभ्यास करेंगे, ठीक है? पहला प्रश्न, लिखो कहानी में पहले क्या आया?
पहले लड़की, फिर कौन आया?
कौवा।
फिर
गुलेल।
गुलेल के बाद
मधुमक्खियों का छत्ता, फिर कौवे के बच्चे।
और आखिर कौन आया?
सोता हुआ आदमी।
दूसरा प्रश्न, कौन कहो गुलेल किसके हाथ में था?
लड़के के हाथ में।
घोंसला कहाँ था?
डाली के ऊपर।
कौवे के बच्चे?
घोंसले में।
गिलहरी आम कहाँ थी?
पेड़ के ऊपर।
और आम कहाँ जा गिरा?
आदमी के सिर पर।
देखा बच्चों, कितना आसान है चित्र को देखकर कहानी सुनाना, है ना?
हाँ मैडम जी।
हाँ।
बच्चों, आज के लिए इतना ही। अभी अगली क्लास में मिलते हैं, ठीक है?
धन्यवाद मैडम जी।